नमस्कार दोस्तों आउल टीटी त्यारी चैनल में आप सभी साथियों का फिर से एक बार स्वागत है साथियों कल से जो है बहुत ही जादा गुरूप में वैरल हो रही है चरित्र परवान पत्र को ले करके कैसे बनाएं और बहुत सारे अभ्यरत्यों के द्वारा मुझसे भी पूछा गया है साथ में कॉल भी करते हैं मैसेज भी करते हैं और कहते हैं कि चरित्र परवान पत्र कहां से बनवाएं मुखिया से बनवा लें, ब्लॉक से बनवा लें, SP से बनवा लें, SDO से बना लें, किस से बनाएं तो सभी बातों पर मैं अभी आपके सामने में चर्चा करूँगा आपके सामने में जो स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है ये भी एक चरित प्रमान पत्र ही है और किसी साथी के द्वारा बनवाया गया था जिनका नाम है उमेश पंडित और गोपाल गंज के रहने वाले हैं और 26.9.2019 को ये परवान पत्र बनवाये थे तो किस प्रकार से बनवाया जाएगा और कहां जाना परेगा सभी बातों पे मैं आपसे चर्चा करूँगा आपसस को पता होगा आड़़िपिएस भी कहते हैं वहाँ पर आपसभी को जाना है वहाँ पर जाने के बाद आप किसी से भी पूछिएगा कि मुझे पुलिष अधिक्षक कार्या ले जाना है एसपी साहब के जो आपपीस है उसमें जाना है वहाँ पर जब आप जाएंगे तो वहाँ पर आपको बता दिया जाएगा कि कहाँ पर बनेगा उनके आसपास में ही office होता है और जिसे अब लेखा गार भी कहते हैं नकल खाना भी कहते हैं उसी के आसपास में होता है वहाँ पर आप जाएंगे तो नकल खाना वाला भी आपको बता देगा कि कहाँ पर बनेगा तो आप लोग सबसे पहले डिरिश्टिक कलेक्टरेट ओफिस जो आपके जिला में हैं वहाँ पर आपको जाना होगा आटी पीएस ओफिस पुलिश अधिक्षक काडिया लए ओफिस यदि आपको लगता है कि आपके घर से जिला दूर है तो आप अपने जो पास के थाना हैं उसमें भी जाकर के पता कर सकते हैं कि मुझे शिक्षक बनना है और मुझे वहाँ पर अपना चरित्र परमानपत्र देना है करेक्टर सर्टिफिकेट देना है ऐसा आप वहाँ पर पता कर सकते हैं तो बिहार में जो शिक्षकों की बहाली पर किरिया चल रही है उसमें बहुत अनिवारी है चरित्र प्रमानपत्र करेक्टर सर्टिफिकेट तो मैं आप सभी को फर्म दिखाता हूँ और उसके बाद फिर आपको बताऊंगा कि कितने दिनों के अंदर में ये बन जाएगा और क अधिक्षक वहाँ पर जो है वो उन्हीं को ये फोटो है और वही करेंट का फोटो आजकल का फोटो खिचबाके आपको यहाँ पर लगाना होगा विशाय आचरन प्रमानपत्र निर्गत करने के संबंध में करेक्टर सर्टिफिकेट चरित्र प्रमानपत्र महाशय शविने निवेदन है कि मुझे आत्रन पर्मान पत्र की आवशकता है और जिस कारी के लिए है वो आपको यहाँ पर फिल करना है शिक्षक बनना चाहते हैं, तो अध्यापक यहाँ पर लिखेंगे, मैं आप अपना नाम लिखेंगे यहाँ पर, पिता या पती का नाम यहाँ पर लिखेंगे, ग्राम मुहला का यहाँ पर पता लिखेंगे, जो आपका पोस्ट ओफिस होता है उसका नाम यहाँ पर और करीवी, कितने वर्सों से आप रहते हैं करीव, यह यहाँ पर लिखेंगे 10 बर्स, 5 बर्स, जन्मजात, जो भी है, उसके आगे यह की मेरे विरुद किसी थाना या न्यालाय में कोई अपराधिक या दिवानी का मुकदमा लंबित नहीं है, उसके बाद ट्रेचर जी, चला कर दिया हूँ, आवेदन पत्र के साथ नेरा हाल का स्वा, अभी प्रमानी किया हुआ, उस पर हस्ताक्षर करेंगे फोटो पे, और मुझे स्रिमान द्वारा निर्गत आचरन प्रमान पत्र की सक्त आवशकता है, काड़िये के लिए जो पढ़ा है, वो लिकिंगे काड़िय पढ़ गया है, तो साथियों इसी प्रकार से आप इस फॉर्म को फील करके, अता स्रिमान से नम्र निवेदन है कि आचरन प्रमान पत्र निर्गत करने की असीम कृपा, जो है वो की जाए, यहाँ पर और यहाँ पर देख लिजिए हस्ताक्षर, पहले यहाँ पर आप दिना पास में आ जाएगा, वैसे ओनलेन माध्यम से भी इसका अपलाई किया जाता है, आप पता कर लिजिएगा आजपास में, यदि वहाँ से हो जाता है, तो ओनलेन भी आप लोग कर सकते हैं, तो साथियों खास करके चरित्र प्रमान पत्र को ले करके, बहुत सारे साथियों का मेरे पास में कॉल आया था और मेशेज आया था, तो मैंने आप सभी को लाइफ दिखा दिया कि किस प्रकार से आप चरित्र प्रमान पत्र करेक्टर सर्टिफिकेट जो है वो आप बनवा सकते हैं, तो आपको उसके लिए जिला समहार नाले डिस्ट्रिक कलेक्टरेट ओफि के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में साधाने बात साथियों